नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे पौधे के बारे में जो किसानों के लिए सर दर्द बन जाते हैं। ये खेतों में खरपतवार की तरह बहुत ज़्यादा उगते हैं और ये फसलों को नष्ट कर देते हैं। यह एक छोटा सा पौधा होता है, ये अधिकतर खेतों में पाया जाता है। इसके फलों के ऊपर एक पतला सा आवरण होता है। कहीं कहीं इसे मकोय कहा जाता है, इसे रसभरी के नाम से जाना जाता है। इसका फल रस युक्त होता है, शायद इसीलिए इसे रसभरी कहा जाता है। इसे अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नाम से जाना जाता है। आपके यहाँ इसे किस नाम से जाना जाता है, हमें कमेंट करके बताइएगा। इसके फलों को खाया जाता है। इसका फल औषधि गुणों से भरपूर है। जब पक जाए तभी इसका सेवन करें, कच्चा इसका सेवन ना करें, क्योंकि कच्चा जहरीला हो सकता है। ये आपके अनेक बीमारियों को दूर करने वाला होता है। आप इसका इस्तेमाल करके अनेकों बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं इसके औषधीय गुणों के बारे में। लेकिन इससे पहले हमेशा की तरह मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो आपको ज़रा भी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। तो चलिए जान लेते हैं फटाफट इसके फ़ायदे के बारे में। इसके पंचांग का काढ़ा यदि आप बना करके पीते हैं तो आपको उदर रोगों में बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। इसकी पत्तियों का काढ़ा बना करके पीने से पाचन अच्छा होता है और साथ ही साथ भूख बढ़ती है। यह लीवर को भी ठीक करता है। अगर इसकी पत्तियों का काढ़ा बना करके पीते हैं तो आपके शरीर के भीतर जो सूजन होती है उसको भी ये दूर करता है। अगर आपको शरीर में कहीं सूजन हो गई है तो इसके पत्तियों का पेस्ट बना करके सूजन के स्थान पर अगर आप लगाएंगे तो आपको सूजन में राहत मिलेगी। रसभरी के पत्तियों में कैल्शियम, फास्फोरस, लोहा, विटामिन ए, विटामिन सी आदि बहुत सारे तत्व पाए जाते हैं जो हमारे स्वास्थ्य के लिए एंटीऑक्सीडेंट का काम करते हैं। बवासीर में इसकी पत्तियों का काढ़ा पीने से बवासीर में बहुत ही आराम मिलता है। अगर आपको खांसी आ रही है, हिचकी आ रही है या श्वास संबंधी कोई रोग है तो आप इसके फल का चूर्ण बना करके इसका सेवन करें। इससे आपको बहुत लाभ मिलेगा खांसी में, हिचकी में और श्वास संबंधित रोग में। इसका बाजार में भी अर्क रसभरी मिलता है जो पेट के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। अगर आपके शरीर पे कहीं सफ़ेद दाग हो गए हैं तो इसकी पत्तियों का पेस्ट बना करके अगर आप उस स्थान पे लगाते हैं तो आपको सफ़ेद दाग से भी छुटकारा मिलेगा। यह डायबिटीज़ के मरीजों के लिए भी फ़ायदेमंद है। यह लीवर की सूजन को कम करने में भी बहुत उपयोगी है। पहले गांव देहातों में लोग इसके पके हुए फल का सेवन करते थे। पका हुआ फल खाने में बड़ा ही स्वादिष्ट लगता है। आप पके हुए फल का सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये रही हमारी आज की रसभरी की कुछ जानकारी। उम्मीद करती हूँ कि आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। आप अपना कीमती समय निकाल करके हमारी वीडियो देखें, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।